हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल tarkik Gyan पर। आज हम बात करेंगे यूपीटेट 2019 के पेपर 1 के भाग 4 गणित को। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही सब्सक्राइब कर लें। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखते हैं 91 है। एक आयत की लंबाई में, एक आयत है उसकी लंबाई में 60% की वृद्धि करने पर उसकी चौड़ाई में कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी जिससे आयत का क्षेत्रफल ना बदले। तो इसके लिए फार्मूला होता है, मतलब यहाँ पर लंबाई में वृद्धि दी गई है, चौड़ाई में वृद्धि ना हो या कमी ना हो तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। तो इसके लिए डायरेक्ट फार्मूला होता है 100 multiply x upon 100 plus x percentage. अब यहाँ x जो बात आ रही है x की, ये x जो है ये 60% है, ठीक है। यहाँ कह रहा है कितने प्रतिशत की कमी, तो अगर कमी ना होती वृद्धि पूछता तो यहाँ माइनस हो जाता प्लस की जगह नीचे। तो अब यहाँ पर कमी पूछी है तो नीचे प्लस रहेगा। तो 100 मल्टीप्लाई x है तो क्या हो जाएगा 100 मल्टीप्लाई 60 अपॉन में क्या रहेगा 100 प्लस 60। अब इसको सॉल्व करेंगे, ऊपर क्या आएगा 6000 आएगा और नीचे 160, ये जीरो कट जाएगा। 600 अपॉन, देखिए 600 अपॉन कितना बच रहा है 16 बच रहा है और परसेंटेज लगा रहेगा। अब यहाँ पर जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो 37.5 आएगा परसेंटेज में। तो सही विकल्प यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा है, डी वाला सही है। अगला प्रश्न है, एक घन का आयतन संख्यात्मक रूप में उसकी भुजाओं की लंबाई के योग के बराबर है, तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय वर्ग इकाई में क्या होगा। मतलब घन का आयतन दिया है, थोड़ा सा घुमाया है क्वेश्चन, आयतन का संख्यात्मक रूप, तो यहाँ पर कुछ दिया नहीं है। तो सबसे पहले घन का आयतन क्या होता है, भुजा क्यूब होता है, ए क्यूब मान लिया। ये आयतन है उसकी भुजाओं की लंबाई के बराबर है, मतलब बराबर है किसके, भुजाओं की, भाई घन है तो घन में जो भुजा ए मानी गई है यहाँ पर, तभी तो भुजा क्यूब वाला इसका सूत्र बना। अब घन में कितनी भुजाएं होती हैं, 12 भुजाएं होती हैं। तो क्षेत्रफल जो आयतन क्या कह रहा है, भुजाओं की लंबाई के योग, मतलब 12 भुजाएं हैं तो योग कितना होगा, 12a होगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 12a ये हो जाएगा, a cube equal to 12a। अब यहाँ पर एक से एक कट जाएगा, ए स्क्वायर बराबर क्या बच रहा है 12, इससे हमारा ये निकल आया।
आगे कह रहा है घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब घन का संपूर्ण जो पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, 6a square होता है। तो a square की वैल्यू यहाँ से हम पुट कर देंगे यहाँ पर 12, तो 6 मल्टीप्लाई बाई 12 तो कितना आएगा 72.0 ऑप्शन के अकॉर्डिंग। वैसे पॉइंट के बाद 0 नहीं भी होगा तब भी सही होगा, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर 2 वाला बन जाएगा। अगला प्रश्न है 2018 में अमित का वेतन रुपये 1,26,500 है। वर्ष 2016 में उसका वेतन प्रतिवर्ष 10% और 15% बढ़कर 2018 के वेतन तक पहुंच गया। मतलब 2016 में जितना था उससे अगले 2 साल में एक साल 10% बढ़ा, फिर 15% बढ़ा, तब उसका वेतन कितना हुआ ना, तब पूछ रहा है। तो 2016 में वेतन था कितना, तो x मान के यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे। तो पहले x मान लिया जाएगा उसका वेतन। अब x का 10% निकालेंगे तो x का 10% निकलेगा तो कितना हो जाएगा, देखिए x का 10% हो जाएगा x बटा 10। लेकिन अब बढ़ा तो 10% है ना, अब प्लस में x रखेंगे तभी तो 110% निकलेगा, तो ये हो जाएगा 11x बटे 10। अब आगे 15% बढ़ा है, अब इसका 15% हम 11x बटे 10 का 15% निकालेंगे तब सॉल्व करेंगे, और बराबर में 1,26,500 रहेगा। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखिए 11x बटा 10 कॉमन आ जाएगा, तो 11x बटा 10 कॉमन आ गया, ब्रैकेट में 1 + 15/100। अब इसको जब सॉल्व करेंगे और बराबर में ये चलता रहेगा 1,26,500। अब यहाँ पर हो जाएगा 115, ये वाला सॉल्व करेंगे तब 115 बटा 10 100 गुणे क्या रहेगा ये वाला 11x बटा 10 बराबर में 1,26,500। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू यहाँ पर आएगी, इतना आ जाएगा, 1 लाख आ जाएगा। तो सही विकल्प चेक कर लेते हैं, यहाँ पर 4 नंबर वाला सही विकल्प है। अगला प्रश्न है 94 नंबर, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक 6 है, लघुत्तम समापवर्तक 432 है। एक संख्या 48 है तो दूसरी संख्या है, तो ये तो सिंपल है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, मतलब 48 गुणे दूसरी संख्या नहीं पता, बराबर 6 गुणे 432।
अब यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे, 6 8 48, अब 8 से कटेगा ये वाला, 8 45 8 चौक 32, तो कितना आ गया, 54 आ गया। तो देखिए यहाँ पर सही विकल्प कौन सा बनेगा, डी वाला। अगला प्रश्न है, किसी महीने का तीसरा शुक्रवार 16वीं तारीख को पड़ता है, तीसरा शुक्रवार, तो उसी महीने का चौथा मंगलवार किस तारीख को पड़ेगा। तो ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हम देखिए शुक्रवार दिया गया है ना, तो पहले हम 1 तारीख को जाएंगे कौन सा दिन पड़ा था। तो यहाँ पर देखिए तीसरा शुक्रवार 16 को पड़ा है, तो दूसरा शुक्रवार कितने को पड़ेगा भाई, 7 घटा देंगे इसमें से तो कितना पड़ेगा, 9 को पड़ेगा। और पहला शुक्रवार कब पड़ेगा, 9 में से फिर घटाएंगे 2, मतलब 2 तारीख को शुक्रवार है, तो पहली तारीख को जाहिर सी बात है बृहस्पतिवार है ना, पहली तारीख को बृहस्पतिवार। तो पहला मंगलवार किस दिन पड़ रहा है, तो यहाँ पर पहला बृहस्पति को पड़ रहा है पहली तारीख, तो मंगल को कौन सा भाई, बृहस्पति 1 है ना, शुक्र शनि रवि मंगल सोम मंगल, मतलब 6 तारीख को पहला मंगलवार पड़ेगा। तो अब उसी हिसाब से चौथा निकाल लेंगे। अब यहाँ पर 7 जोड़ देंगे 13 हो जाएगा, 13 को दूसरा, फिर 20 को तीसरा, फिर आगे 7 जोड़ेंगे 27 को हो जाएगा चौथा मंगलवार। तो सही विकल्प यहाँ पर कौन सा, 2 वाला ऑप्शन बन गया। अगले प्रश्न पर बढ़ रहे हैं, एक त्रिभुजाकार प्रिज्म में कितने शीर्ष होते हैं। एक त्रिभुजाकार प्रिज्म है उसमें शीर्ष बताने हैं। अब त्रिभुजाकार प्रिज्म जो होता है उसमें शीर्ष होते हैं 6। तो देखिए त्रिभुजाकार प्रिज्म जो बनता है ऐसे जो होता है ऐसे करके ये पीछे छिपा रहता है इस टाइप में। तो यहाँ पर 1 2 3 4 5 और पीछे वाला 6, ये हो जाएंगे 6। सही विकल्प बी वाला बन गया। अगले प्रश्न पर बढ़ रहे हैं, 97 नंबर है, 10 के 6 की दर से केले खरीद कर 6 में 4 की दर से बेचने पर कितने प्रतिशत हानि होगी, हानि बतानी है। तो यहाँ पर 10 के 6 केले खरीदे गए, ठीक है, तो यहाँ जो केले खरीद, यहाँ 6 के 4 बेचे गए, तो 4 और 6 का पहले तो इसके कई तरीके हैं इसको सॉल्व करने के, लेकिन यहाँ पर हम सिंपल सॉल्व करेंगे। इसका एलसीएम कितना होगा भाई, 6 केले 10 में खरीदे गए, तो इसका एलसीएम निकाल लेंगे 12 हो जाएगा। अब पता है 12 केले खरीदे कितने जाएंगे, इसका डबल कर लिया तो 12 केले खरीदे, 6 केले 10 के थे, 12 केले 20 के हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर 4 में कितने बेचे, 6 रुपये में 4 बेचे गए, तो 3 गुना इसका हो रहा है, तो 12 कितने में बिकेंगे, 6 3 18, ठीक है। तो यहाँ 1 20 हो जाएगा क्रय मूल्य और 18 हो जाएगा विक्रय मूल्य। अब हानि यहाँ पर हुई है 2 रुपये की, तो प्रतिशत जो हानि निकालेंगे, हानि बटा क्रय मूल्य गुणे 100 होता है, तो 20 25 100, यहाँ 5 5 दूनी 10, कितना आ जाएगा यहाँ पर, विकल्प ए वाला सही होगा। अगला प्रश्न है 98 नंबर, रिक्त स्थान के लिए कौन से विकल्प सही हैं? इसमें से कई विकल्प सही हैं। 1 ग्राम मतलब 1 ग्राम बराबर कितने किलोग्राम के है? तो देखिए सही ये वाला विकल्प तो सही है, 1/1000 ग्राम। अब यहाँ पर बी वाला चेक कर लेते हैं। देखिए बी वाला क्या है, 10 की घात -3 किलोग्राम, तो यहाँ पर ये भी सही है क्योंकि इस वाले को अगर हम घात के रूप में बदलेंगे तो यही आएगा। अब यहाँ पर देखिए 3 जीरो हैं, अगर 2 जीरो होते तो सही हो जाता, तो बी सही, ए सही और ये तो एकदम गलत है। तो सही विकल्प यहाँ ए और बी, देखिए कौन सा बनता है, दूसरा वाला विकल्प यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 99 नंबर, 0.01 का स्क्वायर को प्रतिशत के रूप में लिखने पर क्या होगा? तो देखिए हम प्रतिशत के रूप में लिखेंगे तो पहली बात तो इसका मान अगर आएगा तो 0.0001 इतना आएगा। अब प्रतिशत के रूप में हमें लिखना है तो क्या आएगा भाई, ये अगर करेंगे तो 1/100 प्रतिशत के रूप में बनता है कि नहीं, तो 100 से गुणा कर देंगे तो 2 अंक पहले .01 ऐसे हो जाएगा ना, 0.01%। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन यहाँ पर देखिए कौन सा बन रहा है, ए वाला बन रहा है, इसको हटा देते हैं, ए वाला 0.01 यहाँ पर हो जाएगा आपका सही। लेकिन आगे दो पीछे पूछ रहा है ना, कई विकल्प यहाँ इसमें सही हो सकते हैं, आगे चेक कर लेते हैं। अब इसको देखिए हटाएंगे दशमलव तो 1/100 आ जाएगा, लेकिन यहाँ प्रतिशत नहीं लगा तो ये गलत है, ये तो एकदम गलत। अब यहाँ पर ये वाला सही बनेगा, दशमलव हटा के 2 जीरो बढ़ जाएंगे और प्रतिशत तो लगा रहेगा ना, तो ए और डी दोनों सही है यहाँ पर ना। तो देखिए सही विकल्प ए और डी पर जा रहा है, डी वाला सही है, चौथा विकल्प। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का अंतर तथा गुणनफल 5 और 36 है क्रमशः, मतलब अंतर 5 है, गुणनफल 36 है, तो इनके व्युत्क्रमों का अंतर क्या होगा? तो पहले हम दो संख्याएं एक्स वाई मान लेंगे। अब कह रहा है अंतर 5 है तो x minus Y बराबर 5 और गुणनफल 36 है तो x गुणे y बराबर 36 है। अब इनके व्युत्क्रमों का अंतर, मतलब x का व्युत्क्रम क्या होता है, 1/x y का व्युत्क्रम 1/y। अब इनका अंतर मतलब इनको घटाएंगे, तो देखिए y minus x, या y यहाँ पर हम पहले कर सकते हैं, x बाद में, ठीक है। तो x minus Y आएगा बटे x गुणे y, तो x minus Y का मान 5 था और xy का मान 36 था, 5/36 सही विकल्प यहाँ पर बन जाएगा एक वाला। अगला प्रश्न है 101 नंबर, एक कमरे की लंबाई 10% घटाई गई तथा चौड़ाई 20% घटाई गई, ऊंचाई 5% बढ़ाई गई, तो इस कमरे के आयतन में कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ है? यहाँ पर ये पूछा जा रहा है परिवर्तन कितने प्रतिशत का हुआ है। तो पहले लंबाई में 10% कमी और चौड़ाई में 20%, लंबाई 10% बढ़ी, चौड़ाई 20% कम। इसको भी दो तरीके से हम कर सकते हैं, एक तो x मान के कर सकते हैं, x y z मान के सब में कमी निकालेंगे कितनी वृद्धि होगी, फिर उसका आयतन निकाल लेंगे रियल वाला, और बाद में उसका आयतन निकाल के दोनों को घटा देंगे, पता चल जाएगा। और एक शॉर्ट विधि यहाँ पर दो साइड लेंगे, लंबाई और चौड़ाई। तो लंबाई चौड़ाई में अगर हम बात करें लंबाई 10 घटी, चौड़ाई 20 घटी, तो कितना लंबाई और चौड़ाई से कितना घटेगा इसका आयतन, तो -10 -20 प्लस यहाँ -10 गुणे -20 बटा 100, मतलब क्या सूत्र होता है a plus B plus a b upon 100। घटी है तो माइनस के सारे हो जाएंगे, बढ़ी है तो प्लस के। तो यहाँ पर -30, ये 10 तो क्या हो जाएगा 0 0 दोनों कट जाएंगे, 2 1 कम 2 प्लस का हो जाएगा, तो +2, तो मतलब -28 आएगा। लंबाई और चौड़ाई से जो कमी हुई है वो हुई है -28 की। अब ऊंचाई में कितनी 5% वृद्धि हुई है, अब ऊंचाई एक ले लेंगे तो -28 प्लस 5 प्लस -28 गुणे 5 बटे 100। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो माइनस आएगा 24.4, तो सही विकल्प यहाँ पर बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अगला प्रश्न है, किसी कमरे के 15 मीटर 17 सेंटीमीटर लंबे, 9 मीटर 2 सेंटीमीटर चौड़े फर्श, मतलब ये एक लंबाई है यहाँ पर, सेंटीमीटर में अगर कन्वर्ट करने सीधे तो 1517 और यहाँ पर 902 हो जाएगा, है ना, चौड़ाई। फर्श है तो फर्श इतनी लगानी है, तो वर्गाकार टाइल की न्यूनतम संख्या कितनी है, वर्गाकार टाइल निकालनी है। कमरे की लंबाई इतनी सेंटीमीटर है, चौड़ाई इतनी सेंटीमीटर है। अब टाइल की संख्या निकालनी है कि, तो संख्या निकालने के लिए पहले हमें एक टाइल पता होनी चाहिए, उसकी लंबाई क्या है। तो इसके लिए कमरे का क्षेत्रफल पहले निकाला जाएगा।
तो जो कमरे का क्षेत्रफल है वो कितना, इसका जब गुणा करेंगे दोनों का, ठीक है, 1517 गुणे 902। इसको गुणा करने का कोई मतलब नहीं क्योंकि बाद में काटना पड़ेगा। अब यहाँ पर टाइल्स की जो लंबाई है उसका मान निकालेंगे। टाइल के वर्गाकार टाइल की लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई निकालने की विधि है, इन दोनों का हम मासा निकाल लेंगे। तो इनका मासा निकलेगा 41 सेंटीमीटर, ठीक है। अब 41 मासा निकला और ऊपर हम क्या करेंगे, कमरे का क्षेत्रफल रखेंगे और नीचे वर्गाकार है ना, तो इस टाइल का क्षेत्रफल निकालेंगे। टाइल का क्षेत्रफल एक है और कमरे का क्षेत्रफल कितना था, यहाँ पर 1517 गुणे 902 था। इसको सॉल्व कर लेंगे तो आएगा 814 आंसर। तो सही विकल्प यहाँ पर बन जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न है 103 नंबर, गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। इकाई का अंक बताना है यहाँ पर। तो ऐसे क्वेश्चन देखिए देखने में तो बहुत ज़्यादा डेंजर लगते हैं लेकिन होता इजी है। <clears throat> तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, हम इकाई के अंक में पहले लेंगे 3 है, 3 की घात 167 मान लीजिए, बाकी के आगे के अंक से कोई मतलब नहीं। देखिए 3 की घात हम पहले इसको क्या करेंगे, देखिए 3 गुणे 3 गुणे 3 गुणे 3, 4 बार अगर हम लिखें तो गुणनफल आता है 81, 3 3 9 3 27 3 81, मतलब लास्ट में एक अंक आ जाता है 4, 3 की घात 4 करने पर। तो ऐसे हम क्या करेंगे, 4 के पार्ट में तोड़ देंगे या फिर इस घात को डायरेक्ट हम 4 से डिवाइड कर देंगे। तो 4 चौक 16 हो जाएगा और यहाँ पर 4 एकम 4 बचेगा 3, मतलब सारी घातें कट गई। भाई इतनी बार लिखेंगे तो लास्ट में एक है तो एक ही एक आता जाएगा, लेकिन 4 के घात आखिरी में 3 अलग बच रहा है। इसको सॉल्व कर लीजिए, 4 चौक 16 चौक को, सॉरी 3 की घात 4 था ना, 3 की घात 3, 3 3 9 3 27, मतलब 27 आएगा। तो इकाई का अंक क्या हो जाएगा, 7 हो जाएगा आपका। सही विकल्प यहाँ पर 2 है। अगला प्रश्न है 104 नंबर, यदि भिन्न के अंश में 20% और उसके हर में 25% बढ़ा दिया जाए, भिन्न को 20% बढ़ाने की बात हो रही है और हर को 25, तो भिन्न 3/5 हो जाती है। तो मूल भिन्न क्या है, तो सबसे पहले हम मूल भिन्न मान लेंगे x बटा y। अब कह रहा है अंश में 120% और हर को 25% बढ़ा दिया गया है, तो x का 120 हम अलग करते हैं, x का 120%, ठीक, अब y का कितना था, y का 125% इतना बढ़ा है ना, तो भिन्न 3/5 हो जाती है। आप सॉल्व कर लेंगे इसको। यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, 5 दूनी 10, 2 बचेगा, 5 चौको 20, 5 दूनी 10, 5 25, यहाँ 24/25 हो गया। अब 3 से 8 यहाँ आ जाएगा, 5 से ये 5 हो जाएगा, तो 8/5 आ गया ऐसे, मतलब x 8 y 5 बराबर 1 आया। अब 5 इधर भेज देंगे, 8 इधर, मतलब 5/8 भिन्न हो जाएगी। तो सही विकल्प यहाँ पर 3 वाला बन रहा है आपका <clears throat> 5/8। अगला प्रश्न है 105 नंबर, 8 से भाज्य होने वाली संख्याएं कौन सी हैं जो 8 से विभाजित हो। तो 8 से विभाज्यता का आपको सूत्र पता होना चाहिए। अगर कोई भी चाहे जितनी बड़ी संख्या आखिरी के 3 अंक उससे विभाजित हैं तो वो संख्या 8 से विभाजित है। तो चेक कर लेते हैं, यहाँ 240 है, तो 8 त्रिक 24, 0 मतलब कट गया पूरा, ए वाला कट जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। दूसरा है 8 त्रिक 24 ज़्यादा, मतलब 8 दूनी 16 करेंगे, बचेगा 6, फिर 60 हो जाएगा, ये 8 से नहीं कटेगा, ये नहीं है डिवाइड, मतलब ये भाज्य संख्या नहीं 8 से है। ये चेक करेंगे, 8 1 8 बचेगा 4, 4 8 हो जाएगा, 8 6 48, मतलब ये भी विभाज्य है। ये चेक कर लेते हैं, 8 1 8, 4 बचेगा 44 हो जाएगा, ये विभाज्य नहीं है, मतलब ये दो नहीं है, पहली और तीसरी संख्या विभाज्य है, तो यहाँ पर 3 वाला विकल्प सही होगा। तो फ्रेंड्स आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो आप लोग बोर हो जाएंगे। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।